यूट्यूब चैनल Sahitya Adhyayan पर आपका स्वागत है और आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश के लोक कलाओं में बुंदेलखंड क्षेत्र के लोकनृत्य। तो देखिए, बुंदेलखंड क्षेत्र के लोक नृत्यों में पहला नृत्य है बधाई नृत्य। जैसे इसका नाम है, बहुत इजी है, हम इसका नाम आसानी से याद कर सकते हैं और ये बधाई नृत्य इसलिए इसका नाम है क्योंकि ये बधाई देने के लिए किया जाता है। तो बुंदेलखंड के क्षेत्र में जन्म, विवाह और तीज त्योहारों के अवसरों पर बधाई नृत्य लोकप्रिय है। इस नृत्य में स्त्री पुरुषों की संयुक्त भूमिका होती है, यानी साथ में मिलकर स्त्री और पुरुष नाचते हैं। तो बधाई नृत्य मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड अंचल का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। पुरुष एवं महिलाओं द्वारा किए जाने वाला यह नृत्य पुत्र और विवाह, पुत्र जन्म और विवाह जैसे मांगलिक अवसरों पर शीतला माता की आराधना में किया जाता है। तो ये शीतला माता की आराधना में किए जाने वाला नृत्य है जो कि पुत्र के जन्म पर विवाह और विवाह आदि अवसरों पर किया जाता है मांगलिक नृत्य। इसमें किसकी आराधना की जाती है? माता शीतला की। बधाई नृत्य में बधाई ताल मूलतः ढपले और मृदंग पर बजाए जाते हैं। दूसरा नृत्य है राई नृत्य। देखिए, राई नृत्य बघेलखंड में भी प्रचलित है और बुंदेलखंड में भी। राई बुंदेलखंड का एक लोकप्रिय नृत्य है। ये जन्म, सगाई, शादियों और उत्सवों के अवसर पर राई नृत्य का आयोजन किया जाता है। तो देखिए, राई नृत्य जो कि बघेलखंड में किया जाता है उसमें पुरुष ही स्त्री का रूप धारण करते हैं, लेकिन ये जो बुंदेलखंड वाला है राई नृत्य, इसमें ये नर्तकी होती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा है कानडा नृत्य। बुंदेलखंड में कानडा या कनडयाई नृत्य मूल रूप से धीवर समाज के लोगों द्वारा किया जाता है। अलग अलग समाज होते हैं, लोक लोक समाज, लोक जातियाँ, उनमें से धीवर समाज जो है वो इस नृत्य को करता है। यह नृत्य विवाह, जन्म, त्योहार आदि शुभ अवसरों पर किया जाता है। भगवान श्री कृष्ण या कान्हा से संबंधित इस नृत्य को नया जीवन तथा नया संबल और पुनर्प्रतिष्ठा दिलाने वाले सागर के लक्ष्मी नारायण रजक ने कहा है कहा था कि किसी ज़माने में कानड़ा नृत्यकों को समाज में इतना सम्मान और नेग मिलता था कि उसे और जीविकोपार्जन के लिए नहीं भटकना पड़ता था, यानी कि उसे फिर कुछ और नहीं करना पड़ता था अपने जीवन यापन के लिए, उसे इतना धन और नेग मिल जाता था कानड़ा नृत्य करने के बाद। तो कानड़ा नृत्य जो है भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है, इसलिए उसका नाम पड़ा है कानड़ा नृत्य। और इसको कौन करता है? इसको धीवर या धोबी समाज के लोग इसको करते हैं। ठीक है, और देखिए यदि हम इसमें देखें कि क्या होता है कि जो कानड़ा नृत्य करते थे उनको पहले विवाह में पग पग पर कठिनाइयाँ होती थी। हल्दी चढ़ाते समय, मैहर का पानी भरते समय, मंडप छापते समय, बारात विदा होते समय, बारात की अगवानी में कन्नड़ियाँ ही होती थी और बिना कन्नड़ा नृत्य की शादी विवाह नहीं होते थे। लेकिन आजकल कानड़ा को कोई बुलाते नहीं। पहले कानड़ा विवाह का अनिवार्य अंग था, यानी पहले की जो लोक परंपराएं वो आज जो है लुप्त होती जा रही है, लोग उनको फॉलो नहीं करते। पहले लोकगीत होते थे, आज लोकगीत इंसान को शर्म आती है ये सब करने में, ये सब चीज़ें पुरानी लगती हैं, अच्छी नहीं लगती सुनने में। लेकिन ये सब हमारे कल्चर का हिस्सा है, चाहे लोक नृत्य हो, चाहे लोकगीत हो, चाहे लोक कलाएँ हों। ठीक है, तो आज इनको कोई नहीं बुलाता। पहले कन्नड़ा विवाह का अनिवार्य अंग था, इसलिए कन्नड़ा के कानड़ा के बहुत से कलाकार होते थे, लेकिन आजकल कानड़ा नृत्य के स्थान पर विवाह में लोग बैंड बाजों या रिकॉर्डिंग में से काम निकालने लगे। यानी कि आज बैंड बाजों का ज़माना है, फिल्मी गाने चल गए, नए नए गाने हैं, नए नए डांस हैं, ठीक है। इस तरीके से लोग अपनी पारंपरिक चीज़ों को भूलते जा रहे हैं। इसलिए कानड़ा नृत्य के कलाकार आज ना के बराबर हैं। अब ना तो कोई शादी विवाह में कानड़ा करवाते हैं, आर्थिक अभाव के कारण ही कानड़ा नृत्य छूटता जा रहा है। इस प्रकार से कानड़ा के जो आ, कलाकार हैं वो भी इसको जीवन यापन की तरीके से यूज करना उन्होंने बंद कर दिया है। इस प्रकार कानड़ा नृत्य जो है आज के समय में लुप्त प्राय हो गया है। ये हमारी लोक कलाएँ खत्म होती जा रही हैं। चौथा है सैरा नृत्य। बुंदेलखंड में श्रावण भादों यानी सावन और भादों के महीने में जब बरसात के महीनों महीने होते हैं तब ये नृत्य किया जाता है और यह पुरुष प्रधान नृत्य है। इस नृत्य में ढोलक, टिमकी, मंजीरा, मृदंग और बांसुरी वाद्य प्रमुख होते हैं। इस प्रकार के इंस्ट्रूमेंट्स पर ये डांस किया जाता है, इनकी ध्वनियों पर, इनके म्यूजिक पर। आगे बढ़ते हैं, पांचवा है ढिमरियाई नृत्य। बुंदेलखंड में सामान्यतः ढीमर जाति के लोग इस नृत्य को करते हैं, इसलिए इसे ढिमरियाई नृत्य कहते हैं। इस नृत्य में रेकड़ी, खंजड़ी, मृदंग, ढोलक आदि वाद्य यानी इंस्ट्रूमेंट्स बजाए जाते हैं। ठीक है, तो ढीमर जाति के लोगों के कारण इस नृत्य का नाम पड़ा ढिमरियाई नृत्य। आगे है अगला नौरता नृत्य। नौरता एक तरह से देखें तो नवरात्रि, नौ यानी नव और रता यानी रात्रि, तो नौरता इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि ये नवरात्रि में किया जाता है। नौ यानी नौ, हम जानते हैं नौ यानी नाइन और रता यानी रात, तो नौरता, नौरता यानी नवरात्रि में किया जाने वाला कन्याओं का नृत्य है। इसको कन्याएं करती हैं, लड़कियां करती हैं, बालिकाएं करती हैं, जो कि देवी का रूप मानी जाती हैं। तो नौरता में नवरात्रि में किए जाने वाला कन्याओं का डांस है, लड़कियों का डांस है। यह नृत्य शक्ति पूजा का नृत्य है। ये दुर्गा पूजा का प्रतीक है और शक्ति का प्रतीक है। एक तरह से नारी शक्ति या बालिकाओं की शक्ति, कन्या शक्ति, कन्या को दुर्गा मानकर उसका नृत्य करवाया जाता है और ये उसका प्रतीक है। इसलिए नवरात्रि में इसका आयोजन होता है और इसलिए नवरात्रि के कारण इसको बोलते हैं नौरता नृत्य। नौरता नृत्य में महिला और पुरुष कलाकार मिलकर सतरंगी छटा बिखेरते हैं। इस नृत्य में कन्याएं जो होती हैं वो लहंगा चुन्नी पहनकर सिर पर झिझिमा यानी छिद्रमय मटके में दीपक रखकर माँ दुर्गा की स्तुति करती हैं। और अगर नौरता नृत्य का इतिहास देखा जाए तो प्राचीन काल में सुबटा नाम का एक राक्षस था जो कुमारी लड़कियों को बहुत परेशान करता था, उनका हरण करके ले जाता था, यानी उनको किडनैप करके ले जाता था। तो आज भी हम गांव में परंपरा देखें तो सुबटा राक्षस से बचने के लिए आज भी वहाँ पर टेसू, झींझी ये सब खेल खेले जाते हैं और मटकी में दीपक लेकर कन्याएं जाती हैं। तो ये सब परंपराएं आज भी चलती हैं। अब देखिए कई जगह तो लुप्त होती जा रही हैं, बहुत ये कल्चर खंडित होता जा रहा है, लेकिन यदि हम प्राचीन समय में देखें तो ये परंपराएं बहुत चलती थी और।
गांव में हम देखें तो कई जगह आज भी ये सब कुछ होता रहता है, ठीक है। तो क्या इसके पीछे क्या मान्यता है कि सुबटा नाम का जो राक्षस था वो कुमारी लड़कियों को यानी कि अनमैरिड लड़कियों को बहुत परेशान करता था, उनका हरण करके ले जाता था, उनको किडनैप कर लेता था, जिसके चलते उससे छुटकारा पाने के लिए कन्याओं ने माता दुर्गा की आराधना की। फलस्वरूप माता दुर्गा ने प्रसन्न होकर सुबटा का वध कर दिया था। तब से जो अविवाहित लड़कियां हैं, अनमैरिड लड़कियां हैं, इस नृत्य को करती आ रही हैं। यह प्राचीन काल से चला आ रहा है। सेफ्टी का नृत्य है और माता दुर्गा को समर्पित है। इस प्रकार से बुंदेलखंड क्षेत्र के छह लोक नृत्य हमने देखे। हमें इनके नाम याद रखने हैं। पहला बधाई नृत्य, जो कि जन्म, विवाह और तीज त्योहारों के अवसर पर किया जाता है, सरल सा नाम है बधाई नृत्य, हमें याद रहेगा। दूसरा राई नृत्य, जो कि बघेलखंड और बुंदेलखंड दोनों में कॉमन है, तो राई नृत्य हमें याद रखना है। तीसरा कानडा नृत्य, ठीक है, और इसके बाद चौथा है सैरा नृत्य। पांचवा है ढिमरियाई नृत्य, जो कि ढीमर जाति के लोगों द्वारा किया जाता है, इसलिए इसको कहते हैं ढिमरियाई नृत्य। और छठवां है नौरता नृत्य। नौरता यानी नवरात्रि, नौ रातों का समूह यानी नौरता, नवरात्रि में किया जाता है, इसलिए इसको बोलते हैं नौरता नृत्य, और इसको कन्याएं करती हैं। ये शक्ति पूजा यानी दुर्गा की पूजा का प्रतीक है ये नृत्य, और इसको बालिकाएं करती हैं। इस प्रकार से हम छः इन छः नामों को याद रखेंगे और साथ ही साथ और वीडियोज़ भी देखिए। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।